स्टूडेंट सोचो अगर आपको पचास हज़ार रुपये की हेल्प मिल जाए तो आपको अपनी स्टडी में बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाती है फिनेंशियली, जिसमें आपकी अपनी ट्यूशन फीस, कॉलेज की फ़ीस या अपने लिए आप कोई लैपटॉप ले सकते हो या आप अदर एक्सपेंसेस को यहाँ पर बियर कर सकते हो। ऐसे में ये पैसे कहाँ से आ सकते हैं? ये एक अच्छी scholarship से आ सकते हैं। इसलिए मैं हमेशा कोशिश करता हूँ आप सबको अच्छी से अच्छी scholarship प्रोवाइड कराऊँ, यानी कि उनके बारे में बताऊँ और आप जाकर ज़रूर से अप्लाई करो। इसलिए मैं यही कहूँगा स्टूडेंट, अगर आपको कुछ लोगों को ये भी लगता है कि यार हमें तो मिलेगी नहीं, क्यों अप्लाई करें, कुछ कहते हैं कि मुझे इस रीज़न से नहीं मिलेगी, रीज़न कुछ भी हो सकता है। मेरा मानना है कोई एक्सक्यूज़ नहीं, सभी scholarship में अप्लाई ज़रूर करें। आज आपको एक ऐसी scholarship बता रहा हूँ जो अभी अभी अनाउंस हुई है और साथ में वीडियो के एंड में एक ऐसी scholarship बताऊंगा जो एलजी की तरफ से आती है और वो एक्सपायर हो रही है इस 10 अक्टूबर को, और उसके बारे में मैंने शायद कभी बताया नहीं था और वो मुझे पता लगा तो यार वो भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो फटाफट से जो है अप्लाई कर लो। और आपके कुछ डाउट्स आते हैं कमेंट में, जिनमें से दो डाउट मैंने पिक किए। सबसे पहला कि सर क्या हम मल्टीपल scholarship में अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ, चाहे वो गवर्नमेंट हो, दो गवर्नमेंट में नहीं अप्लाई कर सकते, बट दो private scholarship या एक प्राइवेट एक गवर्नमेंट scholarship में अप्लाई कर सकते हो और दोनों आपको मिल भी सकती हैं, कोई इश्यूज नहीं है। नंबर दो, आपको कुछ लोगों को ये लगता है कि अगर मेरे फादर की इनकम ज़्यादा है और इनकम का सर्टिफिकेट कम बनवा दे तो क्या scholarship मिल जाती है? देखो एनी how अगर उन्होंने पता कर लिया, क्योंकि पैन नंबर से पता लग जाता है कि बैंक डिटेल या कितनी इनकम है, और अगर वो पता लग गई तो आपको बेफालतू के मतलब कुछ नहीं होता। तो मैं यही कहूँगा कि आप जेन्युइन अगर आपकी अर्निंग है उतनी जितनी एलिजिबिलिटीज़ है तो आप ज़रूर से अप्लाई करो, अगर नहीं है तो एक्यूरेट डाल दो, लक होगा तो बाई चांस मिल जाएगी। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पर, scholarship के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके ज़रूर से अप्लाई करें। और ताकि आपको, मुझे इस बार उम्मीद है क्योंकि यहाँ पर आप अगर वीडियो देख रहे हो तो आपका काम बन जाएगा, I hope so. तो जो अभी अभी scholarship एक अनाउंस हुई है वो बी एस ई एस करके यमुना पावर पॉइंट जो है दिल्ली में बना हुआ है, यमुना पावर लिमिटेड, उस कंपनी की तरफ से आती है। और यहाँ पर जो scholarship है वो तीस हज़ार रुपये की scholarship है जो आपको मिल रही है। सेकंड वाली scholarship भी है, टोटल मिलाकर पचास हज़ार से भी ज़्यादा बैठते हैं। चलिए, तो इस scholarship की क्या एलिजिबिलिटीज़ है, सबसे पहले तो इसकी डेट जान लेते हैं। इसकी डेट है चौदह नवंबर, यानी कि मैंने कहा ना अभी चिल्ड्रंस डे की इसकी डेट है, अभी काफ़ी टाइम है, कोई इशू नहीं है, पूरा महीना आपको मिल रहा है, आप अच्छे से अप्लाई करो, ठीक है। सो यहाँ पर ये जो scholarship है अप्लाई कर सकते हो आप। इसमें ये जो कंपनी है वो अपने जो भी उनका फंड होता है उसमें से सपोर्ट करती है हायर एजुकेशन के लिए। सो ये जो scholarship है ये प्रोवाइड की जाती है एक पावर कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से, पावर लिमिटेड की तरफ से। यहाँ पर अगर बात करें यहाँ पर आप देख सकते हो दिल्ली वाले अप्लाई कर सकते हैं, बाहर वाले अगर दिल्ली में है वो भी कर सकते हैं, दिल्ली के किसी इंस्टीट्यूट में आप पढ़ रहे हो तो वो भी कर सकते हैं। फैमिली इनकम छः लाख रुपए से आपकी कम होनी चाहिए, 55% जो है आपके मार्क्स होने चाहिए प्रीवियस ईयर में, देन आप यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये सब चीज़ें उन्होंने मांगी है। और कोई भी under graduate student final year of the under graduation any stream can apply. कोई भी स्टूडेंट जो फाइनल ईयर में है या किसी और ईयर में है, under graduation B A, B S C, B com, B B A, B C A, कुछ भी, बी एस सी, I T, कुछ भी कर रहा है, अंडर ग्रेजुएट है, वो अप्लाई कर सकता है। और मुझे बताया आप लोग जो वीडियो देख रहे हो ना, मैक्सिमम बच्चे अंडर ग्रेजुएट होंगे, सो वो उनके लिए यहाँ पर बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। इन्होंने कुछ और भी कहा है कि अगर आप paramedical, nursing, B Ed, engineering, C A या कोई अदर <clears throat> प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हो तो आपको प्रायोरिटी देंगे, ठीक है, प्रायोरिटी देंगे। बाकी इन्होंने कहा है कि भी आप एक मेरिटोरियस स्टूडेंट होने चाहिए, क्योंकि मैंने भी बताया कि जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स होते हैं उनको scholarship प्रोवाइड कराते हैं। तीस हज़ार रुपये की scholarship है, जो अमाउंट है वो आपको दी जाएगी यूटिलाइज़ करने के लिए आपके एक्सपेंसेस, जैसे कि tuition fees, food, hostel, internet, book, stationery या अदर ऑनलाइन लर्निंग मटेरियल्स के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे आपको these are the documents required, passport size photo, Aadhaar card, family income जो सर्टिफिकेट होता है फॉर्म सिक्सटीन ए या इनकम सर्टिफिकेट, एजुकेशन के एक्सपेंस से रिलेटेड, कॉलेज की फीस रिसिप्ट वगैरह और बैंक डिटेल, ठीक है। अप्लाई लिंक वही है। एक और चीज़ इन्होंने यहाँ पर दी है, सपोज आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो, लेकिन आपको लगता है कि मेरे मामा का लड़का एलिजिबल है, आपको लगता है कि मेरा नेबर एलिजिबल है या मेरा वो स्टूडेंट एलिजिबल है, आप एक टीचर हो, कोई भी हो सकते हो, तो एक नॉमिनेट स्टूडेंट का ऑप्शन है जिसमें आप उस स्टूडेंट की डिटेल डाल सकते हो, फिर ये उसको ईमेल करेंगे कि you are eligible for this scholarship, तो वो अप्लाई कर सकता है। ये एक मुझे अच्छा फीचर लगा। अगर आप एलिजिबल नहीं हो तो आप नॉमिनेट कर दीजिए, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। जो सेकंड आपके लिए scholarship है वो एलजी की तरफ से आई है और ये काफ़ी समय से निकली हुई थी। इसकी लास्ट डेट है 10 अक्टूबर, जो कि आपके सामने आ गया है दो चार दिन में। लाइफ स्कूट करके इनका एक टैगलाइन है, scholarship प्रोग्राम है इनका, जो इनका मैंने बताया ना हर एक कंपनी का प्रॉफिट का एक शेयर सी एस आर में खर्च करते हैं, जो कि आपका पब्लिक, जो है, सपोर्ट के लिए या सोशल वर्क के लिए यूज़ किया जाता है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो जो scholarship है वो आ जाती है अंडर ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, कोई भी, जो कोई भी एकेडमिक ईयर में हो, फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, फाइनल ईयर में, फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पे सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए, फर्स्ट ईयर में आप हो, ठीक है, ट्वेल्थ में, सेकंड ईयर में आप हो तो प्रीवियस ईयर में सिक्सटी परसेंट मार्क्स मैंडेटरी हैं, चाहिए ही चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ें मांगी इन्होंने और कुछ नहीं मांगा। और भाई मुझे एक चीज़ अच्छी लगी यहाँ पर कि इन्होंने ना फैमिली इनकम की लिमिट भी नहीं मांगी। हाँ आठ लाख आठ लाख से कम आपकी फैमिली इनकम है, पेरेंट्स की इनकम है annually, so you are selected, you are eligible. Selected तो बात की बात है। एप्लीकेशन जो है आप एक्सेप्ट करते हैं, फोर फेजेस में रहेगी, ठीक है। इन्होंने कॉलेज की लिस्ट भी दे रखी है, अगर आप इन कॉलेजेस से हैं तो यहाँ पे आपको प्रायोरिटी मिलेगी, ठीक है। सो ये भी अप्लाई लिंक है। अप्लाई करना बहुत सिंपल है। जैसे अप्लाई पे जाओगे, मैंने बताया सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना अकाउंट बनाना है। अपने देखो ये क्वेश्चंस पूछेंगे कुछ, आप एलिजिबल हो जाते हो तो बस आधार कार्ड से अपना आधार नंबर डालो, सिंक्रोनाइज करो, वेरीफाई करो आधार को, और फॉर्म आपका ओपन हो जाएगा। सो ये तरीका है बेस्ट scholarship के लिए। अपॉर्चुनिटी है, आती रहती है, जब भी कोई हो मैं आपको बताता हूँ ताकि हमारे स्टूडेंट्स को एक सपोर्ट मिल सके। मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा स्टूडेंट, मैं बहुत गरीब फैमिली से बिलोंग करता हूँ, मतलब अब तो आपकी मतलब ऊपर वाले की कृपा है, एक टाइम था तो हमें वो सब चीज़ें नहीं मिली, मुझे कभी लाइफ में scholarship मिली ही नहीं। मैंने बहुत फॉर्म भरे लेकिन गवर्नमेंट scholarship के भरे जो स्टूडेंट लाइफ में मिलती है, मुझे कभी नहीं मिली। कुछ भी हो सकता है मैं जर्नल हूँ इसलिए नहीं मिली, या कोई भी रीज़न है। मान लो कुछ बच्चे कहते हैं ना कि मैं जर्नल हूँ मुझे scholarship नहीं मिली, ऐसा कुछ नहीं, मेरे काफ़ी दोस्त जर्नल हैं उनको मिली है, बट ये सब चीज़ें नहीं है। तो मेरा लक नहीं काम करा, उस समय सब चीज़ें थी नहीं कि सोशल मीडिया यूट्यूब पे कोई हमें हेल्प कर दे। तो जब मुझे लगा कि यार ऐसे बहुत सारे बच्चे जो मेरी तरह, और काश मुझे scholarship मिल जाती तो मुझे कोई कोर्स करना था मैं वो कर लेता जो मेरा नहीं हो पाया था, लेकिन फिर भी हमने बेहतर किया कुछ। तो आपको भी ये कहूँगा एक बच्चे की भी हेल्प हो गई तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो गया। सो मेक श्योर कि आप वीडियो में अप्लाई करने के साथ साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, नीडी लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, और एक अच्छा सा कमेंट कि आपको क्या अच्छा लगा वीडियो में।